एक समय की बात है, एक छोटा सा बंदर एक जंगल में रहता था। वह बहुत खुशनुमा और खेलने की भावना रखता था। वह दूसरे जानवरों के साथ खेलने और मौज मस्ती करने के लिए बहुत उत्सुक था। एक दिन बंदर ने सभी जानवरों को एक बड़े पेड़ के नीचे बुलाया। उसने सभी को बताया कि उसे एक नया खेल आविष्कार किया है और वह सभी के साथ खेलना चाहता है। सभी जानवर रोमांचित हो गए और बंदर के पीछे उत्साहित होकर चल दिए। बंदर ने सबसे पहले एक फल को उठाया और उसे दूसरे जानवरों को दिखाया। फिर उसने फल को एक छोटे से नाली में छिपा दिया। अब बंदर ने सबको बताया कि उन्हें नाली को खोजना है और जो उसे पहले ढूंढ लेगा, वह अगली बार खेल का संचालन करेगा। सभी जानवर अपनी ताकत का इस्तेमाल करने लगे और नाली की खोज में जुट गए। हाथी, चीता, खरगोश और बहुत सारे और जानवर अपनी मेहनत कर रहे थे। लेकिन बंदर ने जानवरों।